हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का success World MCQ चैनल पर। तो चलिए आज के इस वीडियो में आपके लिए Bihar Police Fireman परीक्षा 2022 के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री क्वेश्चंस को लेकर आए हैं। आज के सेशन में प्राचीन भारत के इतिहास प्लस मध्यकालीन भारत के इतिहास के क्वेश्चंस को लेकर आए हैं और बता दें आपके एग्जाम में यहाँ से प्रश्न अवश्य पूछे जाएंगे, तो आप लोग सेशन में लास्ट तक बने रहिएगा। तो जल्दी जल्दी से सभी लोग लाइव में आ जाइए। सभी को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। और जिस स्टूडेंट को पता नहीं है बता दें ये क्लास आपका हर रोज रात आठ बजे होती है। तो सबसे पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, राजा खारवेल किसके चेदी वंश के महानतम शासक थे? आपके सामने ऑप्शन चार दिए गए हैं और आपको मैक्सिमम दस सेकंड का टाइम भी दिया जा रहा है। फटाफट से लाइव चैट में आंसर देते जाइए। और बता दें इस टाइम पर आपका हर रोज Bihar Fireman के लिए मॉक टेस्ट की क्लास होती है। आज आपके लिए हिस्ट्री क्वेश्चंस को लेकर आए हैं। तो क्या हो जाएगा एक का राइट आंसर? जी बिल्कुल एक का राइट आंसर जो भी बच्चे बी को दे रहे हैं लाइव चैट में उनका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा कलिंग। याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अगर आप नोट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, संगम काल में रोमन व्यापार का केंद्र बताइए। चलिए आंसर करेंगे। और फिर से बता देते हैं, सेशन पर क्लिक किया है तो लास्ट तक बने रहिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट और वीवीआई सेशन है, आपके एग्जाम में डायरेक्ट यहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे। चलिए दो के लिए आंसर करेंगे फटाफट से। जी बिल्कुल दो का राइट आंसर जो भी बच्चे लाइव चैट में डी को दे रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा मुसिरी। याद रखिएगा ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, सेल्यूकस निकेटर पराजित किया गया था, किसके द्वारा पराजित किया गया था? चलिए आंसर करेंगे। फटाफट से लाइव चैट में आंसर करते जाइए। और जो भी स्टूडेंट चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो तीसरे का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जी बिल्कुल तीसरे का जो भी बच्चे बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा सेल्यूकस निकेटर पराजित किया गया था चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। वीवीआई प्रश्न है, नोट करके रख लीजिएगा। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा गया यूनानी राजदूत कौन था? चलिए आंसर करेंगे। फटाफट से लाइव चैट में आंसर करते जाइए। चलिए आपका टाइम खत्म होता है और चार का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट लाइव चैट में सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा मेगास्थनीज। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, महर्षि गौतम का संबंध किस भारतीय दर्शन से है? चलिए पांच के लिए आंसर करेंगे। फटाफट से आंसर करते जाइए और सेशन के लास्ट में अपना अपना स्कोर जरूर दीजिएगा। और बता दें आज के सेशन में टोटल पचासी इंपॉर्टेंट प्रश्नों को रखा गया है। चलिए तो आपका टाइम खत्म होता है और पांच का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा न्याय। याद रखिएगा महर्षि गौतम का संबंध किस भारतीय दर्शन से है? तो न्याय से संबंध है। याद रखिएगा ऑप्शन सी बिल्कुल सही है जवाब है। वीवीआई प्रश्न है, नोट करके रख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चरक किसके दरबार में प्रसिद्ध चिकित्सक था? चलिए आंसर करेंगे।
जो जो क्वेश्चन वीवीआई बोल रहे हैं स्क्रीनशॉट लेके रखिएगा, बाद में नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछने वाले हैं। चलिए तो छः का राइट आंसर क्या जाएगा? जी बिल्कुल छः का राइट आंसर डी के साथ चला जाएगा कनिष्क। ध्यान दीजिएगा, चरक किसके दरबार में प्रसिद्ध चिकित्सक था? तो कनिष्क, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और बता दें इससे पहला इससे पहले आपका टोटल पॉलिटी के पचहत्तर इंपॉर्टेंट प्रश्नों को कराया गया है। अगर आपने उस वाले वीडियो को नहीं देखा है तो उसको भी देख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, आपको लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? चलिए आंसर करेंगे। चलिए तो आपका टाइम खत्म होता है और सात का राइट आंसर जो भी बच्चे सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो कुंडग्राम में, ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध साहित्य किस भाषा में लिखी गई थी? चलिए आंसर करेंगे। और फिर से बोल रहे हैं सेशन में लास्ट तक बने रहिएगा, तभी आपको फायदा होने वाला है। और बता दें इस टाइम पर हर रोज मॉक टेस्ट की क्लास होता है, लेकिन आज हिस्ट्री के क्वेश्चंस को लाए हैं। तो आठ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जी बिल्कुल आठ का राइट आंसर बी के साथ चला जाएगा, पाली। याद रखिएगा बौद्ध साहित्य किस भाषा में लिखी गई थी? तो पाली भाषा में लिखी गई थी, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, किन्हें एशिया का प्रकाश भी कहा जाता है? चलिए आंसर करेंगे। और आपका एक टॉपिक बचा है आधुनिक भारत का इतिहास, उनको भी कवर करा देंगे। इसलिए जो भी स्टूडेंट चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि एक भी क्लास आपसे छूटे ना। तो नौ का राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल नौ का ए के साथ चला जाएगा गौतम बुद्ध को। याद रखिएगा एशिया का प्रकाश किसे कहा जाता है? तो गौतम बुद्ध को, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म के अधिकांश ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए थे? चलिए दस के लिए आंसर करेंगे फटाफट से। अगर आपको ये सेशन अच्छा लग रहा है तो सभी लोग दिल से एक बार सेशन को लाइक कर देंगे और सेशन के लास्ट में अपना अपना स्कोर जरूर देंगे कि आपने पचासी प्रश्नों में से कितने प्रश्न का सही सही अटेंड किए हैं। तो दस का राइट आंसर क्या देगा? जी बिल्कुल जो बच्चे डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बौद्ध धर्म के अधिकांश ग्रंथ पाली भाषा में लिखे गए थे, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म महायान और हीनयान में किस शासक के शासनकाल के दौरान विभाजित हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट और वीवीआई प्रश्न है, इसको भी नोट कर लीजिएगा। जिस पर स्टार लगा रहे हैं उसको विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा, स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा, बाद में आपका काम आने वाला है। चलिए तो ग्यारह का राइट आंसर क्या जाएगा? जी बिल्कुल जो बच्चे ए को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब जाएगा कनिष्क के शासनकाल में, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। अगर आपको किसी भी प्रश्न में थोड़ा भी डाउट होता है तो तुरंत आप कमेंट बॉक्स में पूछिए, आपको रिप्लाई तुरंत दिया जाएगा। नेक्स्ट है, वैश्विक दर्शन के प्रतिपादन कौन है? चलिए आंसर करेंगे। सभी के सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड है, आपके एग्जाम में यहाँ से डायरेक्ट आने के चांसेस है, लास्ट तक बन रहिएगा। चलिए बारह के लिए आंसर करेंगे सभी लोग। तो आपका टाइम खत्म हो चुका है, तो क्या हो जाएगा? जी बिल्कुल बारह का राइट आंसर जो बच्चे सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा कनाद। याद रखिएगा ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोलह महाजन पदों में से किसकी राजधानी तक्षशिला थी? चलिए आंसर करेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न ये भी।
चलिए चलिए तो आपका टाइम खत्म हो चुका है और तेरह का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट लाइव चैट में ऑप्शन डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा गांधार। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, कौन सा बौद्ध ग्रंथ सोलह महाजन पदों का उल्लेख करता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट और वीवीआई प्रश्न है। चलिए आंसर देंगे। और सेशन खत्म होने के बाद सभी स्टूडेंट इस सेशन को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर भी कर देंगे। और जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है सभी लोग लाइक करेंगे सेशन को। तो चौदह का राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल चौदह का जो भी बच्चे सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा अंगुत्तर निकाय। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, कैवल्य कौन से धर्म से संबंधित है? चलिए आंसर करेंगे। फिर से बोल रहे हैं, अगर आपने पॉलिटी वाली क्लास को नहीं किया है तो उसको भी कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है, उसमें पचहत्तर इंपॉर्टेंट प्रश्नों को बताया गया है। तो पंद्रह का राइट आंसर क्या जाएगा? जी बिल्कुल पंद्रह का जो भी बच्चे बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा जैन। याद रखिएगा कैवल कौन से धर्म से संबंधित है? तो जैन धर्म से संबंधित है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जैन धर्म का संस्थापक कौन है? चलिए आंसर करेंगे, सोच समझकर आंसर कीजिएगा। चलिए तो आपका टाइम खत्म होता है और 16 का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट लाइव चैट में बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। भारत में जैन धर्म का संस्थापक महावीर है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, जैन तथा बौद्ध धर्म के समय कितने आश्रमों में मान्यता प्राप्त हुई थी? चलिए आंसर करेंगे। चलिए फटाफट से आंसर करेंगे सत्रह के लिए। और आपको मैक्सिमम दस सेकंड का टाइम दिया था, इसी दस सेकंड के अंदर आपको आंसर कर देना है। चलिए तो सत्रह का राइट आंसर क्या जाएगा? जी बिल्कुल सत्रह का जो बच्चे बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा चार। याद रखिएगा ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्याय सूत्र किसने लिखी? इंपॉर्टेंट है, चलिए आंसर करेंगे। चलिए फटाफट से आंसर करते जाइए। चलिए तो आपका टाइम खत्म हो चुका है और अठारह का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट लाइव चैट में ऑप्शन बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा गौतम। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्धमान महावीर और किस नाम से विख्यात है? चलिए आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म हो चुका है, तो याद रखिएगा वर्धमान महावीर और किस नाम से विख्यात है? तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा जेना। ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, निम्नलिखित में से कौन सा संप्रदाय बौद्ध धर्म का नहीं है? चलिए फटाफट से बीस के लिए आंसर करते जाएंगे। और फिर से बोल रहे हैं, अगर आपको किसी भी प्रश्न में थोड़ा भी डाउट होता है तो तुरंत आप कमेंट बॉक्स में पूछिए।
चलिए तो 20 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जी बिल्कुल 20 का जो भी स्टूडेंट लाइव चैट में सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा दिगंबर। याद रखिएगा ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्या बोला जा रहा है प्रश्न, निम्न में से कौन सा संप्रदाय बौद्ध धर्म का नहीं है? तो याद रखिएगा दिगंबर जो संप्रदाय है ये बौद्ध धर्म का नहीं है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? चलिए आंसर करेंगे। और आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम स्कोर करना है और सेशन के लास्ट में अपना स्कोर जरूर देना है। तो इक्कीस के लिए आंसर करेंगे सभी लोग। जी बिल्कुल आपका टाइम खत्म हो चुका है और 21 का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट लाइव चैट में डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा Jamali, option D right answer है। नेक्स्ट है, बुद्ध के प्रथम प्रवचन को कहा जाता है, इंपॉर्टेंट और वीवीआई है। चलिए फटाफट से 22 के लिए आंसर करेंगे सभी लोग। चलिए आपका टाइम खत्म हो चुका है तो 22 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जी बिल्कुल बी के साथ चला जाएगा धम्म चक्र प्रवर्तन, ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा? धम्म चक्र प्रवर्तन, 22 का बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बुद्ध के प्रथम प्रवचन को धम्म चक्र प्रवर्तन के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध धम्म और संघ मिलकर कहलाते हैं। चलिए आंसर करेंगे तेईस के लिए, इंपॉर्टेंट प्रश्न ये भी, इसको ध्यान में रखिएगा। चलिए फटाफट से तेईस के लिए आंसर करते जाएंगे। और जो भी स्टूडेंट अभी तक सेशन को लाइक नहीं किए हैं सभी लोग एक बार दिल से सेशन को लाइक करेंगे। जी बिल्कुल तेईस का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट लाइव चैट में ए को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा त्रिरत्न कहलाते हैं, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित की गई? चलिए चौबीस के लिए आंसर करेंगे। और फिर से बोल रहे हैं जो भी स्टूडेंट चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि आपसे एक भी इंपॉर्टेंट क्लास मिस ना हो। तो 24 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जी बिल्कुल 24 का आपका ऑप्शन चला जाएगा सी के साथ राजगृह, याद रखिएगा ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा शासक बुद्ध का समकालीन था? आंसर करेंगे 25 के लिए। चलिए तो आपका टाइम खत्म हो चुका है और 25 का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। निम्न में से कौन सा शासक बुद्ध का समकालीन था? तो बिंबिसार जो है बुद्ध के समकालीन थे, याद रखिएगा ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, अलेक्जेंडर जिसे सिकंदर के नाम से जाना जाता है और पोरस ने लड़ाई लड़ी थी, कहां पर लड़ी थी? आंसर करना है। चलिए फटाफट से सभी लोग छब्बीस के लिए आंसर करते जाएंगे। तो आपका टाइम खत्म हो चुका है। तो 26 का राइट आंसर है जो भी स्टूडेंट लाइव चैट में ए को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा झेलम, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा झेलम। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, बुद्ध के उपदेश किस भाषा में है? आंसर करेंगे 27 के लिए। चलिए फटाफट से आंसर करते जाइए, सोच समझ कर आंसर कीजिएगा। तो 27 का राइट आंसर क्या जाएगा? जी बिल्कुल बुद्ध के उपदेश किस भाषा में है? तो 27 का जो भी स्टूडेंट सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा पाली भाषा में, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, बुद्ध का अर्थ क्या है? चलिए 28 के लिए आंसर करेंगे।
और फिर से बोल रहे हैं सेशन में लास्ट तक बने रहिएगा, तभी आपको फायदा होने वाला इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो 28 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए के साथ चला जाएगा ज्ञान प्राप्त। याद रखिएगा बुद्ध का अर्थ है ज्ञान प्राप्त, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट है गौतम बुद्ध कौन से गणराज्य के थे? चलिए आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म हो चुका है, तो उनतीस का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब देगा शाक्य, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है अजंता की चित्रकारी निम्न में से किससे प्रेरित है? आंसर करेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न ये भी ध्यान में रखिएगा। चलिए तो 30 का राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल 30 का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट लाइव चैट में ए को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा दयालु बुद्ध। अजंता की चित्रकारी निम्न में से किससे प्रेरित है? तो दयालु बुद्ध से प्रेरित है, ऑप्शन ए इस प्रश्न का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से जैन धर्म का कौन सा त्रिरत्न नहीं है? इंपॉर्टेंट और वीवीआई प्रश्न है, चलिए आंसर करेंगे इकतीस के लिए। चलिए फटाफट से आंसर कीजिए। तो आपका टाइम खत्म हो चुका है, तो इकतीस का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट लाइव चैट में सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा सही दृष्टि। याद रखिएगा जैन धर्म का कौन सा त्रिरत्न नहीं है, तो सही दृष्टि आपका त्रिरत्न में शामिल नहीं है, बाकी जो तीनों ऑप्शन है ये आपका त्रिरत्न में शामिल है। तो जैन धर्म का कौन सा त्रिरत्न नहीं है? सही दृष्टि। नेक्स्ट क्वेश्चन है जैनियों के पहले तीर्थकार कौन थे? चलिए आंसर करेंगे बत्तीस के लिए। चलिए तो बत्तीस का राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल, तो बत्तीस का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट लाइव चैट में डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। जैनियों के पहले तीर्थकार कौन थे? तो ऋषभ, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है अबुल फजल किस सूफी संत के पुत्र थे? चलिए तैंतीस के लिए आंसर करेंगे सभी लोग। याद रहे टोटल पचासी इंपॉर्टेंट हिस्ट्री के क्वेश्चंस को लिया गया आज के सेशन में, इसलिए पूरा क्वेश्चंस को देखकर जाएंगे, इंपॉर्टेंट है। तो तैंतीस का राइट आंसर ए के साथ चला जाएगा शेख मुबारक, याद रखिएगा ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट है शाहजहां के शासनकाल में कौन से विदेशी यात्री भारत आया था? चलिए आंसर करेंगे चौंतीस के लिए। चलिए फटाफट से आंसर करेंगे चौंतीस के लिए। शाहजहां के शासनकाल में कौन से विदेशी यात्री भारत आया था? तो चौंतीस का राइट आंसर क्या आ जाएगा? जी बिल्कुल जो भी स्टूडेंट डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा मनुची, ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है शिवाजी ने कितनी बार सूरत को लूटा? चलिए आंसर करेंगे पैंतीस के लिए। चलिए आपका टाइम खत्म हो चुका है, तो पैंतीस का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट लाइव चैट में ऑप्शन डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। शिवाजी ने सूरत को दो बार लूटा, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है जहांगीर की कब्र कहाँ बनाई गई थी? चलिए छत्तीस के लिए आंसर करेंगे।
चलिए आपका टाइम खत्म हो चुका है, तो इसका राइट आंसर किसके साथ चला जाएगा? छत्तीस का सी हो जाएगा लाहौर में। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर की दूसरी राजधानी कौन सी थी? चलिए आंसर करेंगे सैंतीस के लिए। टाइम्स अप। तो सैंतीस का राइट आंसर जो भी बच्चे लाइव चैट में सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब देगा फतेहपुर सीकरी। याद रखिएगा अकबर की दूसरी राजधानी फतेहपुर सीकरी थी। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, गोवा में सती प्रथा समाप्त करने वाला पुर्तगाली गवर्नर कौन था? चलिए आंसर करेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा, फटाफट से आंसर करते जाइए। चलिए तो आपका टाइम खत्म हो चुका है और अड़तीस का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट लाइव चैट में ए को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा अल्बुकर्क। याद रखिएगा ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीता का फारसी में अनुवाद किसने कराया था? चलिए आंसर करेंगे। चलिए उनचालीस के लिए आंसर करेंगे। जी बिल्कुल, तो उनचालीस का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट लाइव चैट में डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है दारा शिकोह के द्वारा। ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सिख गुरु ने स्वयं को सच्चा बादशाह कहा था? चलिए आंसर करेंगे चालीस के लिए। चलिए आपका टाइम खत्म हो चुका है, तो 40 का राइट आंसर ए के साथ चल जाएगा गुरु गोविंद सिंह। याद रखिएगा ऑप्शन ए सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नूरजहां किस मुगल सम्राट की पत्नी थी? इकतालीस के लिए आंसर करेंगे सभी लोग फटाफट से। चलिए आपका टाइम खत्म हो चुका है, तो इकतीस इकतालीस का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नूरजहां किस मुगल सम्राट की पत्नी थी? तो जहांगीर। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, जहांगीर का अर्थ क्या है? चलिए आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म होता है, राइट आंसर सी के साथ चला जाएगा विश्व विजेता। याद रखिएगा जहांगीर का अर्थ क्या है? विश्व विजेता। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, रामायण का अनुवाद फारसी में किसने किया था? आंसर करेंगे तैंतालीस के लिए। चलिए तो आपका टाइम खत्म हो चुका है, तैंतालीस का राइट आंसर बी के साथ चला जाएगा बदायूनी ने। ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामचरितमानस के लेखक तुलसीदास किसके शासन से संबंधित है, यानी कि किसके शासनकाल से संबंधित है? चलिए आंसर करेंगे।
फटाफट से आंसर करते जाएंगे 44 के लिए। और फिर से बोल रहे हैं सेशन में लास्ट तक बने रहिएगा। तो 44 का राइट आंसर क्या जाएगा? जी बिल्कुल 44 का डी के साथ चला जाएगा अकबर। ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा 44 का डी। नेक्स्ट है, भारत में मुगल सत्ता की स्थापना किस लड़ाई के बाद हुआ? आंसर करेंगे 45 के लिए। और अगर आपने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो सभी लोग दिल से एक बार सेशन को लाइक करेंगे और जो भी स्टूडेंट चैनल पर पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो 45 का राइट आंसर जो भी सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा पानीपत की पहली लड़ाई। ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, विजयनगर की प्राचीन राजधानी हम्पी कहाँ पर स्थित है? चलिए 46 के लिए आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म होता है। 46 का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा कर्नाटक। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत के किस राज्य पर अहोम वंश का शासन था? चलिए 47 के लिए आंसर देंगे। चलिए आपका टाइम खत्म होता है। तो 47 का राइट आंसर जो भी बच्चे बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब देगा असम। ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट है, सैयद राजवंश की स्थापना किसने की? चलिए आंसर करेंगे। सही से सारे ऑप्शंस को पढ़िए और आंसर करते जाइए। चलिए आपका टाइम खत्म हो चुका है। 48 का राइट आंसर सी के साथ चला जाएगा खिजर खान। याद रखिएगा ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में निम्नांकित में से कौन राज्यपाल था? चलिए आंसर करेंगे 49 के लिए। चलिए तो आपका टाइम खत्म हो चुका है। तो 49 का राइट आंसर सी के साथ चला जाएगा गयासुद्दीन तुगलक। याद रखिएगा ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, चित्तौड़गढ़ किला कहाँ पर है? 50 के लिए आंसर करेंगे। चलिए आंसर करेंगे फटाफट से 50 के लिए। और याद रहे आपको हर रोज रात 8 बजे आना है जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता है। हर रोज मॉक टेस्ट की क्लास होती है। तो 50 का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा राजस्थान। नेक्स्ट है, तैमूर ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था? आंसर करेंगे 51 के लिए। चलिए आपका टाइम खत्म हो चुका है। तो याद रखिएगा तैमूर ने नसरुद्दीन महमूद शाह के शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया था। 51 का डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा विजयनगर कला का सबसे अच्छा उदाहरण है? चलिए आंसर करेंगे।
चलिए फटाफट से आंसर करेंगे। जी बिल्कुल, आपका टाइम खत्म हो चुका है। तो बावन का राइट आंसर जो भी बच्चे बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। विजयनगर कला का सबसे अच्छा उदाहरण हम्पी है, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, बहमनी साम्राज्य का संस्थापक कौन था? आंसर करेंगे तिरपन के लिए। चलिए तो आपका टाइम खत्म हो चुका है। तो याद रखिएगा बहमनी साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो हसन गंगू। याद रखिएगा ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है, हसन गंगू। नेक्स्ट है, चचनामा में कौन सी विजय के इतिहास का रिकॉर्ड है? आंसर करेंगे चौवन के लिए। सोच समझकर आंसर कीजिएगा, फटाफट से आंसर देते जाइए लाइव चैट में। चलिए तो आपका टाइम खत्म हो चुका है। चौवन का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा अरब। याद रखिएगा चचनामा में कौन सी विजय के इतिहास का रिकॉर्ड है? तो अरब के विजय का इतिहास का रिकॉर्ड है चचनामा में। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट है, दिल्ली सल्तनत का राजकीय भाषा क्या थी? आंसर करेंगे पचपन के लिए। चलिए आपका टाइम खत्म हो चुका है। तो पचपन का राइट आंसर सी के साथ चला जाएगा फारसी। याद रखिएगा दिल्ली सल्तनत की राजकीय भाषा फारसी थी, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, गोल गुंबद क्या है? आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म हो चुका है। तो जो भी स्टूडेंट डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। गोल गुंबद क्या है? तो मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा है, ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, चांदी का सिक्का टंका किसने चलाया था? चलिए आंसर करेंगे। चलिए तो संतावन का राइट आंसर आपका ऑप्शन चला जाएगा किसके साथ? याद रखिएगा बी के साथ चला जाएगा इल्तुतमिश। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चांदी का सिक्का टंका किसने चलाया था? तो इल्तुतमिश ने, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिज्र खान ने कौन से राजवंश का प्रारंभ किया था? चलिए अंठावन के लिए आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म हो चुका है। तो अंठावन का राइट आंसर आपका ऑप्शन चला जाएगा किसके साथ? ए के साथ चला जाएगा सैयद। रखिएगा खिज्र खान ने कौन से राजवंश का प्रारंभ किया था? सैयद राजवंश का, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट है, कौन से युद्ध से विजयनगर साम्राज्य का पतन हुआ? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म होता है। तो उनसठ का राइट आंसर आपका ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा तालीकोटा युद्ध। और बताएंगे आप लोग कमेंट बॉक्स में कि तालीकोटा का युद्ध कब हुआ था, इंपॉर्टेंट है, आंसर कीजिएगा सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली शहर की स्थापना किसने की? आंसर करेंगे।
चलिए फटाफट से आंसर करेंगे साठ के लिए। तो साठ का सही जवाब ऑप्शन सी के साथ चला जाएगा तोमर। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, अमीर खुसरो कौन थे? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आंसर कीजिएगा इकसठ के लिए। चलिए तो याद रखिएगा अमीर खुसरो कौन थे? तो कवि थे, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? चलिए बासठ के लिए आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म हो चुका है, तो बासठ का राइट आंसर क्या जाएगा? जी बिल्कुल बासठ का आपका ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक। याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है, अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक में। नेक्स्ट है, दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश क्या था? यानी कि कौन था? आंसर करेंगे। चलिए तिरसठ के लिए आंसर करेंगे फटाफट से लाइव चैट में। तो आपका टाइम खत्म हो चुका है। राइट आंसर ए के साथ चला जाएगा लोधी वंश। दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश लोधी वंश था, ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, चौदहवीं सदी का यात्री इब्न बतूता किस जगह से भारत आया था? आंसर करेंगे चौसठ के लिए। चलिए आपका टाइम खत्म होता है, तो चौसठ का राइट आंसर आपका ऑप्शन चला देगा सी के साथ, याद रखिएगा मोरक्को। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दिल्ली सुल्तानत ने कठोर नीति अपनाई? चलिए पैंसठ के लिए फटाफट से आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म हो चुका है, तो पैंसठ का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा बलबन। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, दिल्ली सुल्तान का शासन कब प्रारंभ हुआ? चलिए छियासठ के लिए आंसर करेंगे। सही जवाब है ऑप्शन बी 1206 ईस्वी में, ध्यान दीजिएगा इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, ब्राह्मणों पर भी जजिया लगाने वाला दिल्ली सुल्तान कौन था? चलिए सड़सठ के लिए आंसर करेंगे फटाफट से। चलिए तो आपका टाइम खत्म हो चुका है। सड़सठ का राइट आंसर आपका ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा फिरोज तुगलक। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे भारत का तोता कहा जाता है? आंसर करेंगे अड़सठ के लिए। चलिए फटाफट से आंसर करते जाइए। टाइम अप, तो आपका टाइम खत्म हो चुका है। अड़सठ का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा अमीर खुसरो। याद रखिएगा अमीर खुसरो को भारत का तोता कहा जाता है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है, इंपॉर्टेंट है, नोट करके रख लीजिएगा। नेक्स्ट है, बाजार विनिमय प्रणाली आरंभ की गई थी। आंसर करेंगे।
चलिए तो उनहत्तर का राइट आंसर क्या जाएगा? जी बिल्कुल उनहत्तर का राइट आंसर सी के साथ चला जाएगा, अलाउद्दीन खिलजी द्वारा। याद रखिएगा बाजार विनियमन प्रणाली आरंभ की गई थी अलाउद्दीन खिलजी द्वारा, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है। उनहत्तर का सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, तालीकोटा का प्रसिद्ध लड़ाई कब हुई थी? आंसर करेंगे। चलिए तो सत्तर का राइट आंसर आपका ऑप्शन चला देगा किसके साथ? ए के साथ चला देगा। पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में तालीकोटा का प्रसिद्ध लड़ाई हुआ था। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा सत्तर का ए। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमुक्त माल्यद किसकी रचना है? आंसर करेंगे। चलिए फटाफट से इकहत्तर के लिए आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म हो चुका है। तो इकहत्तर का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट लाइव चैट में ए को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा कृष्णदेव राय। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बहत्तर नंबर प्रश्न को हम छोड़ रहे हैं, स्किप कर रहे हैं, ये प्रश्न रॉन्ग टाइप हो गया है, मिसप्रिंटिंग बहुत है इसलिए इसको छोड़ रहे हैं, स्किप कर रहे हैं। चलिए तिहत्तर नंबर प्रश्न को देखते हैं। निम्नलिखित में से दिल्ली का अंतिम सुल्तान कौन था? चलिए तिहत्तर के लिए फटाफट से आंसर करेंगे। फिर से बोल रहे हैं बहत्तर नंबर प्रश्न को छोड़ रहे हैं, बहुत ही मिसप्रिंटिंग है उसमें। चलिए तिहत्तर के लिए आंसर करेंगे फटाफट से। तो आपका टाइम खत्म हो चुका है। तिहत्तर का राइट आंसर जो भी स्टूडेंट डी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा इब्राहिम लोदी। याद रखिएगा दिल्ली का अंतिम सुल्तान कौन था? इब्राहिम लोदी था। ऑप्शन डी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। सूफी परंपरा में पीर से क्या आशय है? चलिए आंसर करेंगे चौहत्तर के लिए। चलिए आपका टाइम खत्म हो चुका है। चौहत्तर का राइट आंसर जो भी बच्चे बी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा सूफी संत का। सूफी परंपरा में पीर से क्या आशय है? तो सूफियों का गुरु, ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, तराइन का युद्ध खाली स्थान वर्ष में लड़ा गया था, किस वर्ष लड़ा गया था? आंसर करना है। चलिए आपका टाइम खत्म हो चुका है। तो पचहत्तर का राइट आंसर जो भी बच्चे सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तराइन का युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में लड़ा गया था, ऑप्शन सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा पचहत्तर का सी। नेक्स्ट है, चांदी बीबी खाली स्थान की शासक थी? आंसर करेंगे। चलिए तो आपका टाइम खत्म हो चुका है। राइट आंसर हो जाएगा ए के साथ अहमदनगर। याद रखिएगा ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट है, लोधी वंश की स्थापना किसने की थी? आंसर करेंगे।
चलिए आपका टाइम खत्म होता है। तो लोधी वंश की स्थापना बहलोल लोधी ने की थी। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वंश के सुल्तानों ने सबसे अधिक समय तक शासन किया था? आंसर करेंगे अठहत्तर के लिए, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए फटाफट से आंसर करते जाइए और जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है सभी लोग दिल से एक बार सेशन को लाइक करेंगे। तो अठहत्तर का राइट आंसर क्या जाएगा? जी बिल्कुल अठहत्तर का बी के साथ चला जाएगा तुगलक वंश। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। याद रखिएगा तुगलक वंश ने सबसे अधिक समय तक शासन किया था। ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दिल्ली सल्तनत का राज्यकाल कब समाप्त हुआ? आंसर करेंगे। चलिए आपका टाइम खत्म होता है। राइट आंसर बी के साथ चला जाएगा पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। उत्तर सॉरी उत्तरी भारत की प्रथम मुस्लिम महिला शासक थी। आंसर करेंगे अस्सी के लिए। चलिए फटाफट से आंसर कीजिएगा और सेशन के लास्ट में फिर से बोल रहे हैं अपना अपना स्कोर जरूर देना है। तो अस्सी का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए के साथ चला जाएगा रजिया सुल्तान। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, महाभारत का प्रारंभिक नाम क्या था? आंसर करेंगे इक्यासी के लिए। चलिए तो आपका टाइम खत्म होता है। राइट आंसर हो जाएगा बी के साथ जय संहिता। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। महाभारत का प्रारंभिक नाम जय संहिता था। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, सिंधु अर्थव्यवस्था की ताकत थी। आंसर करेंगे। चलिए तो आपका टाइम खत्म होता है। बिरासी का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा कृषि। याद रखिएगा सिंधु अर्थव्यवस्था की ताकत कृषि थी। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट है, आर्यन जनजातियों की प्राचीनतम बस्ती कहाँ है? आंसर करेंगे तिरासी के लिए। चलिए आपका टाइम खत्म हो चुका है। राइट आंसर क्या जाएगा? याद रखिएगा तिरासी का राइट आंसर है। जो भी बच्चे ऑप्शन सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा सप्त सिंधु। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, उपनिषद शब्द का शाब्दिक रूप से क्या अर्थ होता है? आंसर करेंगे चौरासी के लिए। चलिए आपका टाइम खत्म होता है। इसका राइट आंसर जो भी बच्चे सी को दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब देगा। उपनिषद शब्द का शाब्दिक रूप से अर्थ होता है पास बैठना। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर है, सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख विशेषता थी। आंसर करेंगे पचासी के लिए। ये आज का सेशन का आखिरी प्रश्न है, फटाफट से आंसर करते जाइए। और जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है सभी लोग सेशन को लाइक करेंगे।
चलिए तो पचासी का राइट आंसर आपका ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा, पशुचारण खेती। ऑप्शन सी बिल्कुल सॉरी, इसका राइट आंसर बी के साथ चला जाएगा, गलती जवाब हो गया, बी हो जाएगा व्यवस्थित शहरी जीवन। याद रखिएगा सिंधु घाटी सभ्यता का प्रमुख विशेषता क्या थी? तो व्यवस्थित शहरी जीवन। ऑप्शन बी इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो चलिए उम्मीद करते हैं आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। तो चलिए फिर से मिलते हैं कल रात आठ बजे मॉक टेस्ट के साथ।